So hey guys welcome to my another video. और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं हमारे free fire के ओल्ड प्लेयर्स की यूआईडी इन 2022 और क्या वो प्लेयर्स अभी तक free fire खेल रहे हैं या फिर उन लोगों ने क्विट कर दिया गाइस, और क्या उनके पास सीजन वन टू और रेड क्रिमिनल जैसे रेयर बंडल्स होंगे, जरूर देखने के लिए मिल जाएगा गाइस आपको इस वीडियो में। सो गाइस वीडियो एंड तक जरूर देखना, वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना। सो गाइस बढ़ते हैं हमारी फर्स्ट क्लिप की तरफ। सो गाइस फर्स्ट क्लिप होने वाली है हमारे ज्ञान भाई की लाइव स्ट्रीम से। सो यहाँ पे ज्ञान भाई बिल्कुल अकेले बचे हुए होते हैं और लास्ट में वो भी मर जाते हैं। और जैसे ही यहाँ पे हमारे ज्ञान भाई मर जाते हैं हमको देखने के लिए मिल जाता है एक प्लेयर जिसकी लेवल थी गाइस 53 और गाइस उसके पास सीजन वन का बैनर था शायद से। सो गाइस यहाँ पे हम फटाक से उसकी यूआईडी सर्च करके देखते हैं और क्या वो बंदा अभी तक free fire खेल रहा है या फिर उसने क्विट कर दिया गाइस। सो गाइस जैसे ही हम इस प्लेयर की यूआईडी को सर्च करते हैं तो हमको देखने के लिए मिल जाता है उसका लेवल हो चुका है 80 और गाइस वो 17 आवर से ऑफलाइन है, मतलब उसने गेम अभी तक नहीं छोड़ी है, अभी तक वो free fire खेल रहा है। और जैसे हम इंस्पेक्ट करके देखते हैं तो हमको देखने के लिए मिल जाता है सीजन टू का हेड, उसके साथ यहाँ पे एंजेलिक पेंट और उसने सारे इलाइट पास यहाँ पे ले लिए है। मतलब गाइज उसका क्रेज़ अभी तक free fire में बहुत ज़्यादा है क्योंकि उसके पास तो सीज़न टू है। सो गाइज उसको चिंता करने की कोई बात नहीं है, उसको मज़ा आता बहुत होगा। सो गाइज अगर आपके पास भी सीज़न टू है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Clip number two. So guys clip number two में हमको देखने के लिए मिल जाता है कि ज्ञान भाई यहाँ पे हिप हॉप बंडल को मार रहे थे, पर यहाँ पे ज्ञान भाई मर जाते हैं और हमको देखने के लिए मिल जाता है एक hip hop bundle. So guys उसकी लेवल तब के समय में होती है 49। अभी हम सर्च करके देखते हैं कि ये बंदा अभी तक free fire को खेल रहा है या नहीं। अगर जैसे ही हम यहाँ पे यूआईडी को सर्च करते हैं हमको यहाँ पे मिस्टर राहुल नाम देखने के लिए मिल जाता है, पर पिछले समय उसका नाम करण था। तो अगर जैसे ही हम यहाँ पे इंस्पेक्ट करते हैं हमको देखने के लिए मिल जाता है 63 लेवल, जो कि अभी के टाइम में बहुत कम है क्योंकि पिछले समय इसका लेवल था 49 और गाइस तीन साल में इसने बस 63 लेवल किया है। मतलब हमको समझ में आता है कि इसने कहीं ना कहीं गेम को क्विट कर दिया था। और इसके पास यहाँ पे हमको देखने के लिए मिल जाता है सीजन टू के शूज़ और रॉयल फ्लश की M P forty. Clip number three और क्लिप नंबर थ्री में यहाँ पे ज्ञान भाई पेड़ के पीछे जा रहे होते थे और तभी गाइस पीछे से यहाँ पे दो बंदे ज्ञान भाई को टपाटप मार देते हैं और हमको देखने के लिए मिल जाते हैं ज्ञान भाई के टीममेट की यूआईडी और उसके पास होता है गाइस सीजन टू के शूज़, मतलब इस बंदे के पास सीजन टू पूरा होगा। सो गाइस देखते हैं सर्च करके क्या इसके पास सीजन टू है और क्या ये बंदा अभी तक free fire को खेल रहा है या फिर इसने क्विट कर दिया है। सो गाइस जैसे ही हम इस यूआईडी को सर्च करते हैं तो हमको अभी तक उसका नाम सीसी देखने के लिए मिलता है और ये बंदा अभी तक गेम में ऑनलाइन है। सो गाइस जैसे ही हमने इस बंदे की आईडी को इंस्पेक्ट कर दिया तो हमको देखने के लिए मिल जाता है कि 79 लेवल हो चुका है भाई का और तब के समय में 57 लेवल था, जो कि बहुत ही बढ़िया था और अभी के टाइम में भी बहुत ही अच्छा है। सो गाइस इसने अभी तो कुछ भी रेयर नहीं पहना है पर इसके पास अभी तक सीजन टू बंडल है। सो गाइस क्लिप नंबर फोर में यहाँ पे ज्ञान भाई नीचे एक बंदे को देखते हैं और तुरंत फायर करने लगते हैं भाई साहब। और देख सकते हो गाइस सामने वाले प्लेयर के पास भी सीजन वन का बैग था और गाइस देखते ही देखते उनके सामने तीन बंदे आ जाते हैं और वो नॉक हो जाते हैं और गाइस फिनिश भी प्लेयर कर देते हैं। सो सो, जैसे ही यहाँ पे ज्ञान भाई फिनिश होता है हमको देखने के लिए मिल जाता है डेक्स्टर ओ यू एस की यहाँ पे U I D. So guys Dexter O U S की यहाँ पे आईडी हम सर्च करके देखते हैं कि क्या ये बंदा अभी तक गेम में है या नहीं। हम इस बंदे की यूआईडी सर्च करके देखते हैं तो हमको यहाँ पे अभी तक वही नाम देखने के लिए मिलता है डेक्स्टर ओ यू एस और इसकी लेवल हो चुकी है गाइस 66। और हैरानी की बात तो ये है कि ये 30 डेज से ऑफलाइन है। सो गाइस हम इंस्पेक्ट करके देखते हैं कि क्या ये बंदा सच में छोड़, ओ भाई साहब इंस्पेक्ट करते ही गाइस हमको देखने के लिए मिल जाता है सीज़न 1 और उसके साथ सीज़न 2। अरे भाई साहब यार ये क्या देखना पड़ रहा है यार, और बंदे ने भाई क्विट कर दिया है game. Lol what is this behaviour bro. 66 level है गाइस भाई की। सो खास बात तो ये है कि ये भी हमारे गोवा से ही है। सो गाइस बढ़िया है ब्रो, पर आपने क्यों लीव कर दिया गाइस मुझे कुछ समझ में नहीं। अगर कोई बंदा गोवा से है और इसको जानता है तो गाइस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि इसने गेम को क्यों क्विट कर दिया है। सो गाइस क्लिप नंबर 5 में ज्ञान भाई को ऊपर से एक बंदा मार देता है और जैसे ही गाइस यहाँ पे बंदा उसको मार देता है हमको देखने के लिए मिल जाती है एनिमी की यूआईडी। सो गाइस एनिमी की यूआईडी ये है और उनका लेवल होता है 47। सो गाइस हम सर्च करके देखते हैं कि क्या ये बंदा अभी तक गेम को खेल रहा है या नहीं और क्या इसके पास कुछ रेयर बंडल है। तो गाइस हम जैसे ही इस बंदे की यूआईडी को सर्च करके देखते हैं तो हमको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि ये तो बंदा 30 डेज से ऑफलाइन है। और गाइस तभी के टाइम में इस बंदे का नाम करू हुआ करता था, पर अभी के टाइम में इस बंदे का नाम गनी है। सो गाइस जैसे हम इंस्पेक्ट करके देखते हैं तो हमको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है इस बंदे की लेवल तो है 72 और गाइस इसके पास येलो क्रिमिनल बंडल भी है। पर दुख की बात तो ये है कि इस बंदे ने भी free fire को क्विट कर दिया है। सो गाइस ये थी हमारी क्लिप नंबर 5। अभी बढ़ते हैं क्लिप नंबर 6 की तरफ। सो गाइज यहाँ पे भी ज्ञान भाई अकेले बचे हुए होते हैं और तभी गाइज यहाँ पे हिप हॉप बंडल उनको आके मार देता है। और गाइज जैसे ही ज्ञान भाई यहाँ पे मर जाते हैं हमको मिल जाती है एनिमी की यूआईडी। और देख सकते हो तभी के टाइम में इस बंदे के पास था हिप हॉप बंडल और उसकी लेवल थी 48। और अभी हम सर्च करके देखते हैं कि क्या ये बंदा अभी तक free fire को खेल रहा है। सो गाइज हम जैसे इस बंदे की यूआईडी को सर्च करते हैं तो हमको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि ये बंदा तो अभी तक free fire में ऑनलाइन है और इसका नाम है डार्क। सो गाइज हम जल्दी से इंस्पेक्ट करके देखते हैं और देखते ही गाइज हमको यहाँ पे 77 लेवल देखने के लिए मिल जाता है। उसके साथ यहाँ पे 34,000 लाइक्स। और गाइस इसने तब से लेके अभी तक हिप हॉप बंडल को ही पहना हुआ। ये थी हमारी क्लिप नंबर 6। अभी बढ़ते हैं क्लिप नंबर 7 की तरफ। सो गाइस इस क्लिप में हमको देखने के लिए मिल जाता है कि जैसे ही ज्ञान भाई यहाँ पे टावर में चढ़ रहे होते हैं और उनको ऊपर से फटका पड़ जाता है और हमें मिल जाती है एनिमी की यूआईडी। और गाइस देख सकते हो इस बंदे के पास तो तभी के टाइम में सीजन 1 का इलीट पास था और इसने फीमेल की ड्रेस पहनी हुई थी और तभी के टाइम में इस बंदे का लेवल था 43। पर देखते हैं क्या ये बंदा अभी तक free fire को खेल रहा है या फिर इस बंदे ने क्विट कर दिया। सो गाइस बताऊंगा, पर उससे पहले अगर आप भी इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। आपका एक एक सब्सक्राइबर मुझे बहुत सारी मोटिवेशन देता है। सो गाइस प्लीज एक बार सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस जैसे हम इस बंदे की यूआईडी को सर्च करते हैं तो हमको देखने के लिए मिल जाता है कि ये तो बंदा 10 मिनट से ही ऑफलाइन है। सो गाइस इस बंदे को इंस्पेक्ट करके देखते हैं कि क्या इसके पास रेयर बंडल है। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसके पास है सीजन 1 वाला बंडल और 74 level. So guys तभी के टाइम में इस बंदे के पास सीजन वन इलाइट पास था और इसने लड़की की ड्रेस पहनी हुई थी गाइज। सो गाइज ये बंदा अभी तक हमारे free fire में जिंदा है, मतलब ये बंदा अभी तक खेल रहा है। सो गाइज इसके लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है। और गाइज कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और क्या आपको ऐसे ही वीडियोस और फ्यूचर में चाहिए तो भी ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।